Hello everyone, welcome to foundation classes by Amit. देखिए भाई, सुबह हमने बात की थी आपके haryana jbt से रिलेटेड, जिसमें हमने एक वीडियो अपलोड की थी कि आप मैथमेटिक्स की जो प्रिपरेशन है उसको किस तरीके से करेंगे। और अब इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके हिंदी और इंग्लिश को लेके कि आपकी जो हिंदी और इंग्लिश आनी है haryana jbt के अंदर, उसकी प्रिपरेशन आप किस तरीके से करें। आप में से काफ़ी ऐसे स्टूडेंट होंगे जो हिंदी और इंग्लिश को एकदम इग्नोर करके चलते हैं, एकदम नेग्लेक्ट करके चलते हैं, या फिर एकदम आसान समझते हैं। लेकिन जब एग्जाम देते हैं ना, तो एग्जाम में क्या होता है कि 10 में से 4 नंबर आ रहे हैं हिंदी के अंदर, या फिर 10 में से 5 नंबर आ रहे हैं आपके इंग्लिश के अंदर। इस तरीके की चीज़ें जो हैं आपके साथ देखी जाती हैं और आप कहीं ना कहीं हिंदी और इंग्लिश की वजह से ही सिलेक्शन से क्या हो जाते हैं, आउट हो जाते हैं। तो इस वीडियो में हम परफेक्ट तरीके से बात करेंगे कि किस तरीके से आप हिंदी और इंग्लिश को प्रिपेयर कीजिए ताकि एग्जाम में आपको चीज़ें एग्जैक्ट देखने को मिल सके। ठीक है, इन सब चीज़ों को लेके हम यहाँ पे बात करने वाले हैं और एंड में मैं आपको कुछ चीज़ें दिखाने भी वाला हूँ, तो वीडियो में एंड तक आप बने रहिएगा, आपका दिल खुश हो जाएगा जो चीज़ें मैं आपको लास्ट में दिखाऊंगा। ठीक है, तो चलिए अब बात करते हैं आपके टॉपिक के ऊपर। देखिए, सबसे पहले बात करेंगे हिंदी और इंग्लिश के कंटेंट को लेके। और कंटेंट के बारे में बात करने से पहले आप बिल्कुल भी मत भूलिएगा, हमारी एप्लीकेशन है FOUNDATION CLASSES BY AMIT के नाम से, आप इसको डाउनलोड कर लीजिए। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। जो भी आपका चीज़ें हम haryana jbt को लेके करने वाले हैं एप्लीकेशन में, उससे रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन होगी वो आपको कल तक देखने को मिल जाएगी। ठीक है, इतना वेट आपको करना पड़ेगा क्योंकि परफेक्ट तरीके से चीज़ों को करना है, टाइम पास नहीं करना है, इस वजह से। ठीक है, तो कल तक आप वेट कीजिए। तो एप्लीकेशन का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, आप डाउनलोड कर लीजिएगा। साथ में टेलीग्राम ग्रुप है, इसको ज्वाइन करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि जो भी आपकी इंफॉर्मेशन होती है यहाँ पे आपकी शेयर की जाती ही जाती है। इसका लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए भाई, काफ़ी मेरे पास मैसेज या कॉल आ रहे हैं कि सर नोट्स बैच या वीडियो बैच या कैसे क्या चीज़ें करने वाले हो आप। मैंने आपको बताया, प्लीज़ कल तक का आप वेट करें, जो भी इंफॉर्मेशन होगी वो आपको टेलीग्राम ग्रुप में और एप्लीकेशन में आपके साथ शेयर की जाएगी। ठीक है, जल्दी ही इनकी जो क्लासेज हैं वो भी आपके स्टार्ट हो जाएंगी। ठीक है, चलिए भाई, तो देखो यहाँ पे मैंने लिख रखा है कि haryana jbt vacancy 2024 official syllabus। आपके haryana jbt का जो ऑफिशियल सिलेबस आया है ना, ये मैं आपको वो शो कर रहा हूं, और ये आपके हिंदी का है। और हिंदी के अंदर आपके कितने एमसीक्यू आने हैं, आपके 10 एमसीक्यू आने हैं। तो उसकी एक कंप्लीट डिटेल दे रखी है कि रीडिंग अनसीन पैसेज, 2 पैसेज होंगे, 1 प्रोज या ड्रामा मिलेगा और 1 आपका पोएम विद क्वेश्चंस।
ठीक है। इस टाइप के उसके अंदर क्वेश्चंस होंगे, वर्बल एबिलिटी हो सकती है, ग्रामर आपकी हो सकती है, ठीक है। और नीचे आपका गिवन है pedagogy of language development questions. जिस तरीके से मैथमेटिक्स के अंदर आपकी पेडागोजी का पोर्शन होता है, उसी तरीके से आपका हिंदी के अंदर भी पेडागोजी का पोर्शन है। जैसे लर्निंग और एक्विजिशन के बारे में बात करेंगे हम यहाँ पे, ठीक है, यानी कि सीखने के बारे में। यहाँ पे प्रिंसिपल ऑफ लैंग्वेज टीचिंग आपके हो गए, role of listening and speaking आपका हो गया, एल एस आर डब्ल्यू जानते होंगे आप, सीधा सिंपल सा एल एस आर डब्ल्यू के बारे में, तो उन चीजों के बारे में यहाँ आपका आपका गिवन है कंप्लीटली। लास्ट में आपका रिमेडियल टीचिंग भी आपका गिवन है, तो रिमेडियल टीचिंग आपका सेम होता है, चाहे आप किसी भी सब्जेक्ट में जाइए। तो कहने का मतलब ये कि आपका सिलेबस है हिंदी का, जिसमें आपके टेन एमसीक्यू आने हैं, ठीक है, और ये ऑफिशियल सिलेबस है हरियाणा जेबीटी का जो उन्होंने पब्लिश किया है। इसी तरीके से आपका ऑफिशियल सिलेबस इंग्लिश का है ये जो आपको यहाँ पे दिख रहा है, तो आपका इंग्लिश भी कितने नंबर की, कितने एमसीक्यू, आपके टेन एमसीक्यू ही आने हैं, और ये भी आपके हरियाणा जेबीटी वाला ही ऑफिशियल सिलेबस है, आप इसको देख सकते हैं। अब आगे जो मैं आपको दिखाने वाला हूं वो है आपका एस्टेट का, कि एस्टेट 2023 ऑफिशियल सिलेबस, ये आपके हिंदी लैंग्वेज का है, यहां पे देख सकते हैं, और ये एग्जैक्ट सेम है, एग्जैक्ट सेम टू सेम है जो हरियाणा जेबीटी का पब्लिश किया है और जो आपके हरियाणा एस्टेट का आता है, एग्जैक्ट सेम, कोई भी डिफरेंस इसके अंदर नहीं है। और इसी तरीके से आपका एस्टेट जो इंग्लिश में क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो भी आपका एग्जैक्ट सेम है हरियाणा जेबीटी वाले सिलेबस के साथ, यानी कि उन्होंने यहां से पीडीएफ को उठाया, वहां पे ज्वाइंट किया और आपका पब्लिश कर दिया, ठीक है, समझ गए इतनी बात। अब आप लोगों के माइंड में आ गया होगा कि पेडागोजी दे रखी है, ठीक है, आपके ग्रामर है उसका भी कुछ पोर्शन आपका गिवन है, लेकिन पेडागोजी का पोर्शन बहुत ज्यादा दिखा रखा है, तो आपका ध्यान जाएगा कि पेडागोजी के जो क्वेश्चंस है ना, हम सिर्फ और सिर्फ ज्यादा से ज्यादा होने के ऊपर ही फोकस कर लें, ठीक है। आप कहीं ना कहीं ऐसा करने की कोशिश करोगे क्योंकि ऐसा ही कहीं ना कहीं दिखाया भी गया है, ठीक है, लेकिन ये हरियाणा है, आपको अच्छे से पता है यहाँ पे कुछ भी हो सकता है, ठीक है, समझ रहे हो ना बात को। तो यहाँ पे देखो, तो एक्सपेक्टेशन मत रखिएगा, कुछ भी आपका पूछा जा सकता है, लेकिन कुछ भी को इन दोनों सब्जेक्ट में कवर भी किया जा सकता है, ये भी आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है। अब किस तरीके से वो देखो आप, तो आपकी रियलिटी क्या है मैं आपको वो दिखा देता हूं। यहां पे आपने देखा ना कि हिंदी का पेडागोजी का पोर्शन दिखा रखा है और हिंदी का आपका कुछ दो पैसेज के बारे में बात की गई है, लेकिन जब आप हरियाणा स्टेट के क्वेश्चन पेपर को देखोगे ना, तो ये आपके हरियाणा जो आपका 2023 में हुआ था ना स्टेट लेटेस्ट वाला, उसके क्वेश्चन हैं। यहाँ पे 15 क्वेश्चन आपके आए थे हिंदी के, एक सिंगल क्वेश्चन आपको पेडागोजी का नहीं मिलेगा, एक सिंगल क्वेश्चन, लेकिन आपको पेडागोजी फिर भी करनी है क्योंकि कुछ भी नहीं पता क्या कर दे, तो पेडागोजी तो 100% करनी ही करनी है, लेकिन हिंदी के इन सभी टॉपिक्स को भी आप कवर करते हुए चलोगे। यहां पे आपका प्रत्यय हो गया, यहां पे आपका क्रिया का टॉपिक हो गया, आगे आओगे आप तो वही आपका देखिए शब्द युगम आपको बताना है कौन सा डिफरेंट है, जो मैं आपको यूट्यूब पे प्रैक्टिस भी करवाता हूं, अगर आपने नोटिस किया हो। यहाँ पे देखिए युंग युगम आपका संगत है या फिर नहीं है, ठीक है, आपकी वर्णमाला से संबंधित। यहाँ पे आइए आप समास के बारे में, यहाँ पे देखिए विशेषण के बारे में, काफी चीजें हमने यूट्यूब पे प्रैक्टिस के तौर पे की है, अगर आप याद रखोगे तो। यहाँ पे आप देखिए पर्यायवाची आपका हो गया, तत्सम तद्भव आपके हो गई, ठीक है। और आगे आप आओगे तो ये देखो दूसरे के काम में दखल देना, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द मैं आपको दिखाऊंगा, ठीक है। तो वो चीजें हैं आपकी। यहाँ पे आप देखिए विलोमार्थी शब्द आप चूजिए, चूज कीजिए, ठीक है। यहाँ पे आप व्यंजन संधि, आपका संधि का पोर्शन हो गया। यहाँ पे फिर से उपसर्ग का पोर्शन दे रखा है। और लास्ट में अगर आप देखोगे तो व्यक्तिवाचक संज्ञा भी आपकी गिवन है, और आपके शुद्ध अशुद्ध भी गिवन है, और आपका सर्वनाम का टॉपिक भी गिवन है। यानी कहीं ना कहीं क्या हो गया, आपके ग्रामर का पोर्शन, ठीक है, आपके वोकैब बोल दीजिए या ग्रामर का जो पोर्शन होता है वो वाला पोर्शन, ठीक है। समझ में आई बात? तो ये है आपकी रियलिटी कि पेडागोजी का इन्होंने एक सिंगल क्वेश्चन भी नहीं दिया, लेकिन ऐसा सोच के मत चलना कि haryana jbt में भी नहीं देंगे, वहां पे भी आपका दिया जा सकता है। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना, बहुत बेस्ट वे में इन चीजों को हम प्रिपेयर करने वाले हैं, ठीक है। समझ में आ गई बात? अब आगे आओ, अब इसी तरीके से इंग्लिश को देखो आप। अब इंग्लिश के अंदर भी इन्होंने एक सिंगल क्वेश्चन भी पेडागोजी का आपका नहीं दिया। यहाँ पे सारे के सारे जो क्वेश्चंस हैं आपके ग्रामर पोर्शन उठा के दे दिया, ठीक है। यहाँ पे जैसे प्रीपोजिशन आपका ये टेंस के संबंधित हो गया, ठीक है, वहां पे डिग्री से संबंधित आपका हो गया। यहाँ पे आओगे देखो ये मैंने करवा रखा है, इसलिए मैं इंग्लिश और हिंदी को लेकर कंफर्म होता हूँ कि काफी चीजें मेरे द्वारा जो मैं आपको दूंगा ना वहां से आपको देखने को मिलेंगी, क्योंकि इनका रीजन यही है कि बहुत ही बेस्ट वे में बहुत अंदर तक जाके मैं चीजों को रेडी करता हूं, जो भी आपके नोट्स होते हैं उन सब चीजों को। तो यहाँ पे देखो, a disease that spread over a large area, वो क्या कहलाता है आपका, सारी चीजें मैंने करवा रखी है आपको बहुत अच्छे से। यहाँ पे आप आगे आओगे, ठीक है, ये प्रीपोजिशन आपका हो गया। यहाँ पे देखो आप एडवर्सिटी, आपका एंटोनिम्स बनाना है, फर्स्ट पेज पे ही जो मैंने आपको करवाया था फर्स्ट पेज पे ही आपको मिल जाएगा। तो बहुत सी चीजें हैं बहुत बेस्ट वे में आपको मिलने वाली हैं। मिजनथ्रोप मैंने यूट्यूब पे भी आपको प्रैक्टिस करवाया था। अगर मिजनथ्रोप किसको बोलते हैं, वन हु हेट्स मैनकाइंड, मैंने ये चीजें आपको बताई थी, ठीक है। आगे आप देखोगे यहाँ पे देखो to pay old scores means, यानी कि ईडियम फ्रेज आपको हंड्रेड परसेंट मिलेगी। तो कहने का मतलब क्या है कि प्रॉपर वे में अगर आप चीजों को करते हो ना तो चीजें आपको देखने को मिलेंगी, लेकिन करना आपको ही पड़ेगा। प्रोवाइड मैं आप लोगों को करवा दूंगा, ठीक है। तो हिंदी और इंग्लिश को बेस्ट वे में करना है। जो भी आपका नोट्स का बैच होगा या वीडियो बैच होगा या जो भी क्लासेज होंगी कल तक आपको पता चल जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, और टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर लेना। हिंदी और इंग्लिश में नंबर मत कटवाइए, सीधा सिंपल सा है, ठीक है, क्योंकि इतने हार्ड सब्जेक्ट नहीं होते हैं। प्रॉपर वे में लिमिटेड चीज़ों को भी अगर आप करोगे तो हंड्रेड परसेंट आप कर पाओगे, ठीक है। अब मैं जो आपको दिखाना चाहता हूँ वो चीज़ें मैं दिखा देता हूँ। पहले भी मैंने दिखाई है ये चीज़ें, लेकिन फिर भी मैं बता देता हूँ एक बार कि यहाँ पे हम किन चीज़ों को करने वाले हैं। जैसे मैंने आप लोगों को पहले भी एक बार बोला था जैसे देखिए मैंने बोला था ना आप लोगों की जैसे डाउट था कि सर वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन को लेके, तो मैंने बताया था कि मैं इनको प्रॉपर वे में रेडी कर रहा हूँ हिंदी और इंग्लिश के साथ। तो ये आपके जितने भी है ना सारे आपके रेडी हो चुके हैं। 1500 के आसपास मैं आप लोगों को प्रोवाइड करवाऊंगा विद हिंदी, ताकि आप लोगों को समझने में भी दिक्कत ना आए। तो चाहे मिजनथ्रोप हो, चाहे क्लेप्टोमेनिया हो, जितने भी आपके होंगे ना सब आपको बेस्ट वे में प्रोवाइड करवा दी जाएंगे और ना के बराबर आपकी फीस रहेगी। थोड़ा सा वेट करो प्लीज़, थोड़ा सा वेट करो ताकि अच्छे वे में हर चीज़ को मैं जांच सकूँ, ठीक है। तो जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, एक एक चीज़ को हम प्रॉपर वे में समझेंगे कि कहाँ से आप ईवीएस की तैयारी करेंगे, कहाँ से आप बाकी चीज़ों की तैयारी करेंगे, कहाँ से आप सीडीपी की तैयारी करेंगे, ठीक है। तो थैंक यू वेरी मच, इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।